अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं या उनको क्रीमी की प्रॉब्लम है वैसी ये प्रॉब्लम शायद आपके घर में बच्चों को होगी तब ही आप इस वीडियो को इस ड्रग के नाम से सर्च करते वे यहां पे आएं तो आज के वीडियो में मैं आपको दो चीज़े बताऊंगा एक तो अगर आप इस ड्रग का नाम सर्च करके हैं तो इसका काम क्या है इसका यूज क्या है वो आपको समझाऊंगा साथ मैं एक अनफिशल एक ऐसा टिप्स भी बताऊंगा जो कि आपके उस प्रॉब्लम को आप बगलबब तीन साल फार तीन साल के आसपास के तो वो अभी इतने मैच्योर इनफ नहीं हुए हैं कि वो चीज़ों को समझ सके कि किसको यूज करना है किसको यूज नहीं करना है किसको खाना है किसको नहीं काना किसको चूने के बाद हाथ दोना है ये सारे नॉलेज उनके प टाइल्स पगरे लग गए है तो प्रॉब्लम थोड़ी सी कम हुई है बट कतम नहीं हुई है तो इनके कारण से वो जो सब्स्टेंस वो अपने मुह में लेते हैं उसमें बेसिक चीजों तरिके से का देखा जया तो कुछ लारवा होते हैं जो पारसाइट्स होते हैं उनके ला चुन्ना की प्रॉब्लम होती है बहुतों को वो यह नहीं मालब होगा लोकल लेंग़ देखा होगा आप ककभी आपने क्रीमी के objects क्रते हैं तो यह ख्रीमी आगे मूब करते रहते हैं और आपके बच्चे के गोश के intestine में चिपक जाते हैं उनके पास चिपकने का specific parts होते हैं उनकी anatomy ही ऐसी होती है कि वो चिपक जाते हैं ऐसा मानगे चलिए कि उनके सुई की नोग की तरह substance होते हैं जिससे वो attach हो जाते हैं आपके intestine से और जहां से चीजें absorb होती हैं आपके benefit के लिए nutrition point of view से उसी से nutrition वो अपने ले लेने लगते हैं इससे बच्चा कमजोर हो जाता है weak हो जाता है lose motion के problem होती है और दीरे data version भी कम होने लगता है यहां से वो जब मीठे की और move करते हैं तो वो उनके rectal root की और चलने लगते हैं तो आज की वीडियो में मैं जिस medicine के बारे में बात कर रहा हूँ यह है आपका zental suspension basically यह इसका brand name है लेकिन active constant कौन सा है इसका active constant है albendazole oral suspension Indian pharmacopya के guideline के accordingly यहां पर main चीज हमारा है albendazole albendazole एक ऐसी category का drug है जिसको हम लोग बोल सकते है entlementic category का drug रखा गया है जिसमें वो worms को जिनमें वो creamies को अलग अलग तरीके के creamies जो dog के कारण से भी आज़ते हैं जो इस तरह cyst formation करते हैं उस तरह के creamie को भी destroy करने का काम करता है इसका एक खास बात यह है यह syrup का यह एक single dose pack है और इसका जो content है वो है 10 ml मतलब इसके जो 10 ml के content की सीशी है इसको आपको एक ही बार में एक ही साथ देना चाहिए लेकिन रुकिए यहाँ पे यहाँ पे एक चीज बिशेश ध्याम देए कि आपके बच्चे के उमर कितनी है अगर आपका बच्चा 20 साल से कम का है तो उसे पुरा 10 ml का dose ना दे उसको कितना dose suitable करेगा वो depend करता है आपके बच्चे के profile के उपर जैसे की उनका body weight और response body mass क्या है उसके उपर depend करता है तो एक बार आपको उस case में अपने बच्चे के लिए अपने डॉक्टर के सारा जरूर ले ले बट अगर आपके बच्चे की age 20 साल से उपर है तो आप इसका single pack यानिके 10 ml का pack दे सकते हैं और इससे उसको काफी जादा रहात मिलेगी और अगर वो 20 साल से थोड़ा सा उपर लेकिन 3 साल से कम है तो आप उनको इसी के दो खुराग दे सकते हो आधा आधा करके लगबग लगबग 10 दिन का गेप रखा जा सकता है बट मैं कहूंगा आप अपने डॉक्टर से अपने बच्चे के डॉक्टर से एक बार कंसल जरूर करें तो यह होगा एक बात की इस ड्रग क्या है कैसे काम करता है अब उसके बारे में हम सुन लेते हैं अलबेंडाजूल एक ऐसी के डिकडिकडिके ड्रग है जो उस पर्टिकुलर वर्म्स के अंदर उन चीजों को डिस्ट्रॉय करने का काम करता है जिन चीजों के ऊपर आपका वर्म सर्वाइब कर रहा होता है बातों को समझेगा सिंपल दर के समझाना मेरा मकसद है अगर मैं अपने रेस्पेक्ट में बात करूँ आपकी या मेरी तो हमको कुछ चीज़े जरूरी होती है जीवन जीने के लिए खाना, पीना, पानी, हवा यह सब हमको आवशक होता है अगर कोई हमसे इन चीज़ों को छीन ले या इनकी अवेलबिल्टी को कम कर दे तो हमारा सर्वाइबल पहले के तुल्ला में तोड़ा प्राब्लमेटिक आ जाएगा और अगर इसको पूईता ऐसे बंग कर दिया जाए तो हम जादा दिन तक सर्वाइब नहीं कर पाएंगे ऐसे ही यह वर्म्स हमारे या हमारे किसी भी बच्चे के किसी भी व्यक्ति के होस्ट के अंदर यह सर्वाइब कर रहे होते हैं तो वो पिन चुभाओ करके अपने अंदर के लिए न्यूट्रिशन को लेते रहते हैं शक करते रहते हैं समझने के लिए ऐसे समझे कि अमर बेल का पौधा किसी दूसरे पौधय के ऊपर रह करके उसके nutrition को अपने लिए यूज करता है ऐसा ही ये वंज हमारे साथ या जिसके अंदर ये डवलप हुए उसके साथ ये करते हैं तो उसके nutrition को ले करके अपने लिए multiplication करते हैं और उनके संख्या लगातार बढ़ती रहती है तो मोटीव यहां पर यह है अलबेंडा जोन को यूज करने का या तो उनके जो टिब्यूल है और उसके polymerization है यानि कि multiplication है उसको हम बंद कर दें यह चीजे थोड़ा साय आपको समझ में ना आया अगर general public है तो मैं आपको बताता हूँ टिब्यूल बेसिकली चोड़े पार्ट्स होते हैं जो कि आगे दाकर को उनको structural activity प्रवाइड करते हैं यह टिब्यूल जो polymerization यानि कि multiplication होते हैं तो microtibule बंते हैं और यह आगे दाकर के आपके उस particular cells के respect में multiplication के division के लिए responsible में तो यह उसको बंद कर देता है दूसरा काम यह करता है कि इनके glucose के uptake को भी बंद कर देता है ग्लुकोज का मतलाब आप समझते है energy लेने के लिए जिसकी ज़र्वत पड़ती है उसको यह restrict कर देते हैं जिससे वह survive नहीं कर पाता क्योंकि उसको glucose मिल ले आगे जो बढ़ती है और आगे जाकर कि cell को डिवाइट करने मदद करती है इनको बंद कर दिया जाता है इससे क्या होता है कि जो cell division है मतब multiplication है यह नहीं हो पाता और multiplication होगा cell division होगा तो उनके संख्या बढ़ती जाएगा get reproduction उनका बढ़ते जाएगा तो और उनके संख्या बढ़ेगी तो प्राब्लम और बढ़ेगी तो ये उनको वहीं पर stop कर देते हैं वार इस तरीके से उनके survival को बंद कर दिया उनके migration को बंद कर दिया उनके hooking activity को बंद कर दिया और उस तरीके से वो deplete हो जाते है energy से deplete हो जाते है glucose से और इस तरह से multiply नहीं करपाने के विए से उनकी death हो जाती है तो यह जो आपने दवाई देखा या अगर आपने दे रहें तो अब आपको पाचा लगया होगा कि यह काम कैसे करता है अगर आप बहुत ज्यादा इंट्रेस्टेड हैं इनके basis को समझने के लिए तो हमारा main channel है solution pharmacy वह आपको मैं एक तरीका और बताऊंगा जो कि अनओफिशल तरीका है जिसे घरे लिए उसका भी बोला जा सकता है अगर आपके बच्चे के अनल पार्ट में कुछ चीज़ें काट रही है तो do nothing anything about it आपको सर्फ एक चीज़ करना है वह है नीम का original तेल लेके आना है अडल्टे थोड़ा सही रखिएगा और इससे उनकी जो problem है बहुत जल्दी recover हो जाएगी बट यह permanent इलाज नहीं है यह temporary symptomatic treatment है जब जब उनको problem होगी जब जब बोरोईंगे तब भी थोड़ा मदद कर सकता है लेकिन यह कोई specific treatment नहीं है as I said किसके लिए आप temporarily रात को overcome करने के लिए पास करके उनकी age is high साल से उपर है तो आप इसको recommended dose के accordingly as per your physician use कर सकते हैं thank you so much for doing this video नमश्का टेक केर